अगर आपको पहनने में आपको प्राब्लम आती है तो इस वीडियो में मैं बहुत ही एजी ट्रिक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और इस वीडियो में में काफी रिक्वेस्ट आज़ती ही कि मैं आपको एससी ट्रिक बताए जिसे कम सीधे पल्ले की साड़ी पल्लो के साथ पहन सकें सिए मने पल्लो लेना भी बताया है कि किस तरीके से आप आप लियुक्ते इनवार कहते हैं, पाल्य मेरी झाल पकते हैं, उपक ही सट vet, क्ष़ची मेक्स साड़ी दिन साड तो कौ eram यहिसे जांड़ साद तर लेते हैं यहां देखिए यह मेरी परपल कलर की साड़ी है और इसमें कुछ एमबॉयडरी हुई है और इसमें रेड कलर का कॉम्बिनेशन है तो काफी अच्छा लग रहा था परपल के साथ रेड कलर और फर्स राउंड इस तरीके से इंकरना स्टार्ट करते हैं मैंने अबॉयडरी है जब हम प्लीट्स बनाए तो आगे की प्लीट्स में आए इसलिए मैंने थोड़ा राइट हैंड की तरफ से इनकरना स्टार्ट किया है इसके बाद से हमारा फास्ट राउंड कंप्लीट होनी के बाद से हम यहां पर पलू बनाते हैं इस तरीके से यहां पर आप यहां पर देख रहे हैं सामने हमारा जहां पिन लगती है शोल्डर में वहां इक्वल करना है और अंदर की तरफ आप देख रहे होंगे कि प्लीट्स छोटी बड़ी है इक्वल नहीं है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और सारी प्लीट्स बनाने के बाद से इस तरीके से आप कपड़े जो सुखाते हैं उसकी चिम्टी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से पिन को यूज़ ना करके क्योंकि ये जो सारी का जो फैबरिक है जिस सिफोन है काफी सौफ्ट है इसलिए मैंने यहां पर चिम्टी यूज़ की है और इसके पास से सोल्डर प जहां से आपको प्लीट में पिन लगानी है शोल्डर पर आप उस तरफ ब्राबर रखे और रेफ्ट हैंड की तरफ आप अंदर से जो प्लीट से वो चोटी बड़ी कर सकते हैं इसके पास से हम यहां पर एक चिम्टी और लगा लेते हैं इस तरीके से मैंने पिन सेफ्टी पिन बहुत कम यूज की हैं और सीधा पल्ला में पहनना बता रहें तो इस तरीके से आपको शोल्डर पर लेकर देख लेना है हमारी जो प्लीट से उतनी कम्प्लीट है जहां पर शोल्डर पर पिन आने वाली है इसके वासे बैक साइट से आपको पल्लू लेके आना है इस साड़ी कितनी छोड़नी चाहिए इसके लिए भी मैं बताती हूँ काफी लोगों को सर पर पल्लू लेना होता है तो इस चीज़ का आप ध्यान रखे सर पर पल्लू लेते हुए साइट में थोड़ा सा आपको फैबरिक छोड़ना है ताकि आपको पल्लू खिचे ना और यह जहां पर आपकी कमर है वहां से आप साड़ी को लेते हुए प्लीट बनानी स्टार्ट करें यानि उसके बाद की जितना साड़ी है आप छोड़ सकते हैं और सामने से फ्रंट प्लीट इस तरीके से आप कम्लीट कर सकते हैं इसे यह बहुत ही अच्छा आइडिया है इसे पल्लू लेना जा रहे हैं तो और सारी प्लीट बनाने के बाद आपको लेफ्ट हैंड की तरफ नहीं फोल्ड करनी है इन नहीं करना है आपको राइट हैंड की तरफ अपनी सारी प्लीट को करते हुए इस तरीके से एक पिन लगाने जिसे आपका पल्लू जिसे आपकी प्ल खराब नहीं होंगी और आप छोड़ सकते हैं देखा ना मैंने पिन लगाई और छोड़ दी इसे मेरी जो प्लीट्स है वो खराब नहीं होगी अब सामने हम फिनिशिंग देते हैं फिटिंग लाते हैं किस तरीके से सारी को एक्वली आप अपने नेवल के पास इन कर लेना है और वहाँ पर एक पिन लगानी है पिटिकोट से अटैच करते हुए अपनी सारी को इसके बासे आप अपनी सेंटर प्लीट्स को उठाते हुए इस तरीके से एक्वल कर लेना है सारी प्लीट्स को यहाँ पर देखिए प्लीट्स को एक्वल करनी के बाद आपको यहाँ पर लेना है जहां पर आपको पेटिकोट में इन करना होता है यह इसलिए मैं बताती हूं इससे आपकी प्लीट्स काफी अच्छी आती हैं और जब पेटिकोट में इन करोगे तो वह इधर उधर बिल्कुल नहीं होंगी इसलिए मैं बोलती हूं वहां पर आप में लगाएं और सा बास से सारी प्लिट को को इस तरीके इसे करते हुए सामने भी आप पेटिकोट के साथ अटैच कर सकते हो जिससे आपकी प्लिट इदर उदर नहीं होंगी निकलेंगी नहीं और as it is रहती हैं इसके बास से आप शोल्डर पर अब हम पल्लू लेते हैं कि इस तरीके से लेग्र आपको दो से तीन उंगल नीचे की तरफ आपको मेजरमेंट लेना है और सामने सीधे पल्ले की जो लैन्थे इतनी ही रखनी है जिनकी कम हाइट होती है उनको थोड़ा ज्यादा धिहान रखना है इस चीज का जिनकी हाइट काफी अच्छी है वो लंबा भी पल्लू ले सकते ह हैं और इसके बाद से आप एक साड़ी का पल्लू का एक कॉर्नर लेकि बैक साइड में लेफ्ट हैंड की तरफ भी आप लेकि जा सकते हैं बट अभी मैं आपको सामने की प्लीट को इस तरीके से अज्जेस्ट करना बता रही हूं दोनों बॉर्डर आपकी सामने आए इसके दोनों ही मैंने ट्रिक आपको बता दी हैं तो मैं अभी फिलाल यहां सामने ब्लाउच के साथ ही अटेच कर लूगी मैं अभी ऐसे ही करने वाले हूं अगर आपको ऐसे अच्छा नहीं लगता तो आप बैक साइड में भी एक कार्णर को ब्लाउच के साथ अटेच कर सकते वो लुक भी काफी अच्छा लगता है अब आप देख रहे हैं हमारा पल्लू तो सेट हो गया सीधा पल्लू पॉफेक्ट है अगर आप पल्लू लेना नहीं चाहते तो आपकी साड़ी कंप्लीट हो चुकी है इस तरीके से अब आप अपने जुएल रिसेट कर सकते हैं पहन सकते हो इसके बाद से अब काफी लोगों को क्या होता है सर पर पल्लू लेना होता है इस तरीके से वो नहीं ले सकते हैं तो इसके लिए भी मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से आपको करना है और इस तरीके से आप एक करने के बाद से पीछे से आपको साड़ी लेनी है पहले आपने मैंने आपको बता दिया है ना कि आप पल्लू लेने के साथ साथ अपनी साड़ी का फैब्रिक छोड़ें किस तरीके से आप छोड़ सकते हो ठीक है अब इसके बाद से पीछे से पल्लू को ले और दूसरी साइड आपको थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ना है ताज कि आप सर पर पल्लू लें तो वो खीचे न ठीक सैट नहीं करते हो तो सर पर पल्लू रखोगे तो इस तरीके से वो सरकता रहेगा, सरकता रहेगा, गिर जाता है, बहुत प्रावलम होती है, अब यहाँ पर सेफटी पिन लेनी है हमें, सेफटी पिन से आप अपने जो अंदर आपने चिम्टी लगाई होगी बालो में, उसके साथ अंदर से अपनी साड़ी को कंपलीट कर सकती है, बहुत अच्छी ट्रीक है, आपको कैसी लगी, जरूर मुझे बताना, थैंक्स पॉर वाचिंग बाब बाब